किया जाएगा, जो टैबलेट होगा उनके हाथ में लाल रंग के कवर में, सबकी निगाहें उस पर रहने वाली हैं कि किसको क्या मिलता है। हालांकि आपको इस समय का ताजा स्टेटमेंट बताते हैं वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी का, जिन्होंने कहा है कि सबका साथ सबका विकास मंत्र पर ही ये बजट जो है ये आधारित रहने वाला है। मतलब हर वर्ग को सरकार खुश करने जा रही है, चाहे वो मध्यम वर्ग हो, चाहे वो किसान हो, महिला हो, जिसका रसोई से बजट शुरू होता है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज जो होती है वो गैस सिलेंडर होता है। अब देखना यह होगा कि कैसे हर वर्ग को मोदी सरकार जो है वो खुश करने जा रही है। लेकिन महत्वपूर्ण जानकारी ये भी ले लीजिए कि निर्मला सीतारमण आज एक बड़ा रिकॉर्ड बनाने जा रही हैं। ये रिकॉर्ड बतौर वित्त मंत्री सातवां बजट जो अपना वो पेश कर रही हैं, रिकॉर्ड उनके नाम हो चुका है और मोदी सरकार थ्री पॉइंट ओ का ये पहला बजट होने जा रहा है। जयंत चौधरी, अब देखिए हर तरफ से रिएक्शंस भी सामने आ गए हैं, जो कि यहां पर घटक दल के नेता हैं जिसमें जयंत चौधरी हैं, वो ये कह रहे हैं कि आर्थिक सर्वे लक्ष्यों को प्राप्त करने का ये रोड मैप है। दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित बनाने का रोड मैप तो आपको आज बजट में दिखेगा ही। अब सहयोगी दल जो हैं उनकी तरफ से भी रिएक्शंस आने शुरू हो गए हैं। तो आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार चौबीस हमारे राष्ट्रीय लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए एक व्यापक रोड मैप है, यह कहना है जयंत चौधरी का। केंद्र में मोदी सरकार, एन डी ए के वो सहयोगी हैं, एक बड़ा स्टेटमेंट वो दे रहे हैं। जाहिर तौर पर उनकी बात बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि वो एक वर्ग से आते हैं। जाट समुदाय से आने वाले जयंत चौधरी, किसानों का एक बहुत बड़ा समर्थन उनके पास है, तो उनकी भी बड़ी उम्मीदें किसानों के लिए आज के वर्ग में आज के दिन बड़ी घोषणा को लेकर है। विनीत हमारे सहयोगी और जानकारी के साथ जुड़े हुए हैं। विनीत, हम जयंत चौधरी का बयान तो बता ही रहे हैं जो उन्होंने अभी आज बजट जो पेश होगा उस पर दिया है, लेकिन तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि किस तरह से इस समय वित्त मंत्रालय पहुंच चुकी है। मतलब ये पहला पड़ाव वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का, इसके आगे उनके हाथ में हम देखेंगे वो टैबलेट जिस पर सारे देश की आज निगाहें टिकी रहेंगी कि किसको क्या मिलने वाला है। ताजा अपडेट दीजिए।
हाँ जी, निश्चित तौर पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो है वो वित्त मंत्रालय पहुंच गई हैं। आखिरी बजट फॉर्मेशन का जो मुहर होता है वो वित्त मंत्रालय में लगाया जाता है। इसके बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो है वो राष्ट्रपति भवन जाएंगे, राष्ट्रपति को जो है वो अपना बजट जो है वो दिखाएंगी और उसके बाद ही वहां से सीधे जो है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो है वो संसद में की ओर जो है वो रवाना हो जाएंगे। एक और बड़ी बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक जो है एक प्रक्रिया होती है जिसके तहत वह फिर कैबिनेट की बैठक होती है और कैबिनेट में बजट को लेकर के जो है वो मोहर लगाया जाता है और उसके बाद वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में एक कैबिनेट की बैठक होगी जहां पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो है वो बजट को दिखाएंगी और उसके बाद जब मैं कैबिनेट से बजट पर मुहर लग जाएगी कि क्योंकि अगर हम बात करें भारत में कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात है, सभी जो है वो मिल करके बजट पेश करते हैं, पूरी कैबिनेट जो है वो, वो उनका बजट होता है। तो उसके बाद ग्यारह बजे जो है वो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो है वो बजट पेश करेंगे। एक बड़ी बात यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो कैबिनेट की बैठक होगी वो बैठक संसद भवन परिसर में ही होगी, जहां पर बजट पर जो है वो औपचारिक मुहर जो है वो लगाई जाएगी और कैबिनेट में जो है वो बजट पर को पास करेगा। उसके बाद ही जो है वो बजट जो है वो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन पेश करेंगे।
ठीक है
तो वह काफी महत्वपूर्ण यह बात है। अभी फिलहाल वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो है वो वित्त मंत्रालय में है और यहाँ से वो सीधे जो है वो राष्ट्रपति के पास जाएंगे।
ठीक है,
जी।
बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए, इस अपडेट के लिए। अनूप, मैं लौटूंगी, लेकिन तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं कि इस समय वित्त मंत्रालय पहुंच चुकी हैं और हमारे सहयोगी प्रोसेस बता रहे थे कि आगे किस तरह से अब यहां पर आने के बाद अगला पड़ाव और फिर आपको ग्यारह बजे पटल पर निर्मला सीतारमन बजट पढ़ती हुई दिखाई देंगी।